Prithviraj chauhan एक ऐसे शासक जिन्होंने अपने जीते जी विदेशी आक्रमणकारियों को अपने देश से दूर रखा। prithviraj chauhan बारहवीं शताब्दी के एक बेमिसाल राजा थे। आज हम prithviraj chauhan के बारे में ही जानेंगे। माना जाता है कि prithviraj chauhan का जन्म सन ग्यारह सौ छियासठ में हुआ। उनके पिता का नाम सोमेश्वर चौहान था, जो कि उस समय पर चाहमान राजवंश के राजा थे, और उनकी माँ रानी कर्पूरा देवी थी। कहा जाता है कि उन्होंने अपने बचपन में ही काफ़ी सारी विद्याएं सीख ली थी। वो शिक्षा में अच्छे थे, उन्हें छह भाषाएं आती थीं और कुछ टेक्स्ट ये भी कहते हैं कि उन्हें चौदह भाषाएं आती थीं। वो तीरंदाजी में भी बहुत अच्छे थे। कहा जाता है कि वो बिना देखे अपने लक्ष्य को भेद सकते थे। और जब वो ग्यारह वर्ष के थे तब उनके पिता की मृत्यु हो गई, जिसके बाद फिर उनको राजा बना दिया गया। राजा बनने के कुछ सालों बाद ही ग्यारह सौ अस्सी में उन्होंने अपना पहला युद्ध लड़ा नागार्जुन के खिलाफ। ये उनके जीवन का पहला युद्ध था और उन्होंने इस युद्ध को जीता। उसके बाद उन्होंने कई सारे युद्ध लड़े। भदानक, चंदेलास और गहडवाला लोगों से भी उन्होंने युद्ध लड़ा। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण युद्ध था उनके जीवन का वो था muhammad ghori के खिलाफ। muhammad ghori गजनी का सुल्तान था, जो कि आज अफगानिस्तान में है। वो भारत पर हमला करके कब्जा इसलिए करना चाहता था क्योंकि भारत बहुत ज़्यादा अमीर देश था, हमें सोने की चिड़िया कहा जाता था, इसलिए वो हमसे धन दौलत लूटना चाहता था। सन ग्यारह सौ नब्बे में पहला तराइन का युद्ध हुआ, जिसमें muhammad ghori बहुत ही बुरी तरह से हार गया। लेकिन prithviraj chauhan ने muhammad ghori को मारने की बजाय उसे क्षमा कर दिया और उससे ये कहा कि कभी भी अब तुम भारत की तरफ मुड़कर नहीं देखोगे। muhammad ghori मान गया और वापस चला गया। लेकिन जब दूसरा तराइन का युद्ध हुआ उसमें prithviraj chauhan हार गए थे, वो भी एक गद्दार की वजह से। उस गद्दार का नाम था राजा जयचंद्र। हुआ कुछ यूं था कि राजा जयचंद्र की बेटी संयोगिता prithviraj chauhan के बारे में सुनकर उनके प्रेम में गिर गईं और फिर जब उन्होंने अपने पिता से ये बात कही तब उन्होंने उनका विवाह prithviraj chauhan से कराने से इनकार कर दिया। इससे पहले तक prithviraj chauhan और जयचंद्र काफ़ी अच्छे मित्र हुआ करते थे। उनकी दुश्मनी की वजह दिल्ली भी थी। राजा जयचंद्र को दिल्ली चाहिए था और वहाँ पर prithviraj chauhan का शासन था, इसलिए भी राजा जयचंद्र उनसे ईर्ष्या करते थे। संयोगिता और prithviraj chauhan की प्रेम कहानी भी काफ़ी दिलचस्प है। हुआ कुछ यूँ था कि राजा जयचंद्र ने देश के सभी राजाओं को अपने महल में बुलवाया और संयोगिता से कहा कि तुम किसी भी एक राजा को चुन सकती हो अपने वर के रूप में। राजा जयचंद्र ने सभी राजाओं को तो बुलवाया था, लेकिन prithviraj chauhan को छोड़ दिया था और उन्हें बुलाने के बजाय उनका एक पुतला द्वार पर लगवा दिया था। रानी संयोगिता ने सभा में बैठे किसी भी राजा को नहीं चुना। उन्होंने उस पुतले पर जाकर माला डाल दी और उन्हें अपना पति घोषित कर दिया। किसी तरह से इस स्वयंवर के बारे में prithviraj chauhan को पता चल गया था और वो वहाँ पर उसी वक्त पहुँचे जब संयोगिता ने वो माला पुतले पर डाली थी, जिसके बाद फिर prithviraj chauhan सभी के सामने से रानी संयोगिता को वहाँ से उठाकर ले गए और राजा जयचंद्र उनका सामना नहीं कर पाए। बस इसी बेइज्जती और दिल्ली को पाने के लिए उन्होंने muhammad ghori से हाथ मिला लिया। और फिर सन ग्यारह सौ बानवे में तराइन का दूसरा युद्ध हुआ, जिसमें muhammad ghori और राजा जयचंद्र जीत गए और prithviraj chauhan को बंदी बना लिया गया। जब राजा जयचंद्र ने muhammad ghori से हाथ मिलाया था तब उससे ये कहा था कि मुझे दिल्ली चाहिए और तुम्हें पृथ्वीराज। जब हम साथ में मिलकर जीतेंगे तब तुम मुझे दिल्ली दे देना और तुम prithviraj chauhan को अपना बंदी बना सकते हो और उनके राज की संपत्ति लूट सकते हो। और जब ये युद्ध जीता गया उसके बाद muhammad ghori ने अपना वादा पूरा करने के बजाय राजा जयचंद्र से ये कहा कि जब तुम अपने दामाद के साथ धोखा कर सकते हो तो मेरे साथ क्यों नहीं। और फिर कहा जाता है कि राजा जयचंद्र को muhammad ghori ने वहीं पर मरवा दिया। और इस युद्ध में prithviraj chauhan का किसी भी राजपूत राजा ने साथ नहीं दिया था। क्यों? क्योंकि जब स्वयंवर हो रहा था तब वहाँ पर सभी राजा मौजूद थे और उनमें कई सारे राजपूत राजा भी थे। और फिर वहाँ पर उन्हें अपनी बेइज्जती महसूस होने के बाद उन्होंने prithviraj chauhan को अपनी मदद नहीं दी। कहा जाता है कि muhammad ghori चाहता था कि prithviraj chauhan अपना धर्म बदल लें और इस्लाम को कबूल कर रहे हैं, लेकिन prithviraj chauhan ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और कहा कि हम राजपूत हैं और कभी सिर नहीं झुकाते और अपना धर्म तो कभी बेचते ही नहीं हैं। और आंखों से आंखें मिलाकर उन्होंने muhammad ghori की तरफ देखा, जिसके बाद बहुत ज़्यादा गुस्सा muhammad ghori को आया और फिर उसने prithviraj chauhan की आंखें फुड़वा दी। इसके कुछ समय बाद एक तीरंदाजी का मुकाबला हुआ जिसमें prithviraj chauhan ने भी हिस्सा लिया और चंदवरदाई, जो कि उनके काफ़ी अच्छे मित्र थे और उनके पूरे जीवन में उनके साथ ही रहे थे, इस समय भी उनके साथ थे। चंदवरदाई और prithviraj chauhan ने पहले से ही योजना बना रखी थी कि हम muhammad ghori को कैसे मारेंगे। चंदवरदाई ने एक शर्त रखी थी muhammad ghori के साथ, तुम्हें अपने मुंह से कुछ बोलना पड़ेगा, क्योंकि prithviraj chauhan की आंखें निकाल ली गई थीं, इसलिए वो कुछ देख नहीं सकते थे। और जब प्रतियोगिता का समय आया तब चंदवरदाई ने muhammad ghori की दिशा बताने के लिए कुछ ऐसा कहा, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान। इसके बाद muhammad ghori ने आवाज़ लगाई, जिसके बाद prithviraj chauhan ने अपना तीर उस आवाज़ की तरफ चलाया। muhammad ghori को वो तीर लगा और फिर वो मर गया। और इसके बाद कहा जाता है कि चंदवरदाई और prithviraj chauhan ने एक दूसरे को मार दिया था। अब prithviraj chauhan के जीवन के बारे में कई सारे हिस्टोरियंस, कई सारे टेक्स्ट अलग अलग चीज़ें क्लेम करते हैं। अब prithviraj chauhan के जीवन से हम लोग क्या सीख सकते हैं? सबसे पहला, Be so good in your skills that nobody can beat you. अपनी कलाओं में, अपनी स्किल्स में, अपनी एबिलिटीज़ में इतने ज़्यादा अच्छे बनो कि कोई भी तुम्हें हरा नहीं पाए। जैसे prithviraj chauhan लक्ष्य को देखे बिना तीर चला सकते थे और उसे भेद सकते थे, उसी तरह से। दूसरा, रिलेशनशिप्स अच्छे रखिए। आपसी पारिवारिक रिश्ते इतने अच्छे रखिए कि कोई भी दरार कोई तीसरा इंसान उसमें ना डाल पाए। भारत के राजाओं में कुछ यही कमी थी कि जब परिवार टूटे तब विदेशी आक्रमणकारियों ने उसका फ़ायदा उठाया और भारत पर कब्जा जमाया। और किसी इंसान ने इससे रिलेटेड बहुत ही अच्छी बात कही है कि जब जब घर टूटेगा तब तब पड़ोसी आकर लूटेगा। और तीसरी, किसी के लिए भी अपनी वैल्यूज़ को मत तोड़ो। जैसे prithviraj chauhan ने अपना धर्म परिवर्तन नहीं किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सीखते रहें।